हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया आपके लिए रसायन शास्त्र बारहवीं के कुछ ऑब्जेक्टिव लेकर आया हूँ। चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव रहेंगे क्योंकि हमारा जो बारहवीं का syllabus है उसमें फोर्टी परसेंट जो डिस्काउंट है, फोर्टी परसेंट जो वेटेज है सॉरी, वो किसका है, ऑब्जेक्टिव का। तो हम दसों चैप्टर की स्पेशल तैयारी कराएँगे हिंदी और इंग्लिश मीडियम में। आपके लिए रोज़ एक वीडियो आएगा और उस वीडियो में आपको पूरे ऑब्जेक्टिव जैसा पैटर्न है उस पैटर्न पर आधारित ऑब्जेक्टिव की प्रैक्टिस कराई जाएगी। यह ऑब्जेक्टिव जो है परीक्षा अध्ययन परीक्षा बोध जो है उसका पूरा सार है। हमने स्पेशल उसकी एग्ज़ाम को देखते हुए ये तैयार किया है। जो हमारा syllabus है उसकी बात करें तो हमारे syllabus में रसायन में दस चैप्टर हैं और हर चैप्टर में कुछ ना कुछ ऑब्जेक्टिव है। जैसे विलयन है उसमें से सॉल्यूशन में से दो अंक के ऑब्जेक्टिव है, विद्युत रसायन में से भी दो अंक के ऑब्जेक्टिव है। इस प्रकार से रस बल गति के में से दो ऑब्जेक्टिव आएँगे, डी और एफ ब्लॉक एलिमेंट है उनमें से चार ऑब्जेक्टिव आएँगे, उपसहसहजी रसायन है उसमें से तीन ऑब्जेक्टिव आएँगे, हेलो एल्केन हेलो एरिन में से दो ऑब्जेक्टिव आएँगे। तो इनका टोटल वेटेज 28 नंबर का है, 28 मार्क्स है। और ये 28 मार्क्स के लिए आपको अलग से अगर हमारी class ज्वाइन करते हैं, class अटेंड करते हैं तो अलग से तैयारी करने की ज़रूरत नहीं है। मात्र हम रोज़ आधा घंटा अगर इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो आसानी से इनको हम कंट्रोल कर सकते हैं और पूरे 28 मार्क्स हम दावा करते हैं कि इसी में से आएगा। तो स्टार्ट करते हैं हम। हमारा जो चैप्टर है पहला सॉल्यूशन है और उस सॉल्यूशन के हम जो ऑब्जेक्टिव उनको देखते हैं। विलयन सॉल्यूशन के सबसे पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न देखेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखेंगे। हमारा पहला क्वेश्चन है, किसी द्रव में विलेय को घोलने पर क्या कम हो जाता है। अगर हम किसी सॉल्यूशन में नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को डिसॉल्व करते हैं तो कौन सी क्वांटिटी कम हो जाती है, कौन सी क्वांटिटी डिक्रीज होती है। तो अगर हम देखें तो हमारी जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी अणुसंख्यक गुणधर्म है वो चार है, चार में से तीन आपके पास लिखे हुए हैं, थोड़े बहुत उनमें से मतलब प्रॉपर नहीं है वो, तो वही उसी पर बेस्ड है कि हिमांक, हिमांक जो होता है उसको कहा जाता है फ्रीजिंग पॉइंट, और फ्रीजिंग पॉइंट अगर आपको याद होगा तो वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। तो फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीज होता है, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट मतलब क्वथनांक इंक्रीज होता है, परासरण दाब भी इंक्रीज होता है, बढ़ता है, और आयतन का तो कोई लेना देना नहीं है। तो हमारा जो आंसर है वो होगा हिमांक। हिमांक जो है वो क्या होता है, किसी द्रव में विलेय को घोलने पर कम हो जाता है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है।
वो है किसी घोल के अणुसंख्यक गुण आधारित है। जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी वो किस पर बेस्ड होती है? तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हमारी किस पर बेस्ड होती है? तो हमारे पास ऑप्शन दिए हैं, विलायक की प्रकृति मतलब नेचर ऑफ <clears throat> सॉल्वेंट, विलेय की प्रकृति नेचर ऑफ सॉल्यूट, विलेय के कणों की संख्या तो number of particles of solute या नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स और नन ऑफ देम। तो हमने पढ़ा है अणुसंख्यक गुणधर्म किस पर डिपेंड करते हैं, विलेय के कणों की संख्या पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, शुद्ध जल की मोललता या मोलरता दोनों में से अगर कोई भी राशि आए तो कितनी होती है? तो वो होती है, अगर आपको याद हो तो कितनी होती है, 55.56 या पचपन दशमलव पाँच छः, एग्जैक्ट वैल्यू पचपन दशमलव छः भी हम बोल सकते हैं उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विलयन, जलीय विलयन का क्वथनांक उच्चतम होगा, तो कौन से विलयन का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो हाई होगा, किस सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट हाई होगा? ऑप्शन दिए, सबकी मोलरिटी दी है, पर मोलरिटी से यहाँ काम नहीं बनता, हमको क्या करना पड़ेगा बेटा, हमको नॉर्मलिटी की ओर जाना पड़ेगा। तो जब हम मोलरिटी गिवन होती है तो उसमें हम क्या करते हैं, वैलेंसी से मल्टीप्लाई कर देते हैं और ऐसा करने से हमें क्या मिल जाता है, नॉर्मलिटी। यहाँ पर अगर हम देखें तो N A two C O three जो है उसकी जो वैलेंसी है वो टू है, तो यहाँ पर अगर हम पॉइंट सॉरी वन में अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं टू से तो इसकी नॉर्मलिटी टू आ जाएगी, इसकी वन इंटू वन होगी क्योंकि एन ए ओ एच की वैलेंसी वन होती है। के एन ओ थ्री की वैलेंसी अगर देखें तो वन होगी तो यहाँ भी वन आएगा और one into N H four one N H four positive की भी वैलेंसी वन होती है। तो अगर नॉर्मलिटी देखें तो किसकी होगी, N A two S O four की टू होगी। अगर इसकी नॉर्मलिटी टू होगी तो इसके बॉइलिंग पॉइंट में एलिवेशन भी हाई होगा, इसके क्वथनांक का उच्चतम क्वथनांक में उन्नयन भी हाई होगा, अधिक होगा, इस कारण इसका क्वथनांक उच्चतम होगा। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक रूप से अर्धपारगम्य झिल्ली क्या है? Chemically a semi permeable membrane is what? तो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन हमारी क्या होती है, हमने पढ़ा है कॉपर फेरोसाइनाइड। कॉपर फेरोसाइनाइड का आपको फार्मूला भी आना चाहिए, C U two F E C N six, और ये है कॉपर फेरोसाइनाइड। तो ऑप्शन कॉपर फेरोसाइनाइड ए होगा हमारा। नेक्स्ट है, परासरण दाब, ऑस्मोटिक प्रेशर, वॉल्यूम, आयतन व ताप में कौन सा संबंध है? तो एकदम सिंपल सा लॉजिक वाला क्वेश्चन है, इसका फार्मूला होता है pi is equal to C R T.
सी है कंसंट्रेशन सांद्रता, आर है गैस कांस्टेंट, गैस नियतांक, और टी है टेम्परेचर इन केल्विन परम ताप, एब्सोल्यूट टेम्परेचर। अब आपको बोला है कि कौन सा कथन गलत है, असत्य है, तो पाई प्रोपोर्शनल टू टी तो सही है। पाई <clears throat> यहाँ पर वी का कहीं वैल्यू नहीं दिख रहा है तो वी के लिए हम कंसंट्रेशन को लिखते हैं number of moles by volume R T. अब हमको दिख रहा है कि पाई जो है वी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, पाई जो है टी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, लेकिन pi directly proportional to V जो है ये रॉन्ग है, ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। कौन सा अणुसंख्यक गुणधर्म नहीं है, कौन सी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है? तो आपके पास फोर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, उनमें से कौन यहाँ पर फुलफिल नहीं हो रहा है? परासरण दाब एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, ऑस्मोटिक प्रेशर, हिमांक में अवनमन, depression depression in freezing point हमारा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, अणुसंख्यक गुणधर्म है। क्वथनांक में उन्नयन मतलब एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, ये भी हमारा क्या है, अणुसंख्यक गुणधर्म है। वाष्प दाब में अवनमन, वास्तव में वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन जो होता है वो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है, अणुसंख्यक गुणधर्म होता है, इसलिए आंसर था वाष्प दाब में आपेक्षिक, सॉरी वाष्प दाब में अवनमन। फिर से पाई ज्ञात करने का एक नया फार्मूला, तो पाई ज्ञात करने का कौन सा फार्मूला होगा? तो अभी बताया था मैंने, पाई ऑस्मोटिक प्रेशर होता है और pi is equal to C R T होता है, और सी आर टी को we can write N by V R T, तो pi is equal to N R N by V R T, तो ये आंसर सही होगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम 9th को नंबर का क्वेश्चन लेते हैं, पीतल क्या है? तो ब्रास क्या होता है? हमारा जो ब्रास होता है वो एक क्या होता है, एलॉय होता है, और एलॉय है तो एलॉय क्या होता है, एक सॉल्यूशन होता है, होमोजीनियस सॉल्यूशन, और वो सॉल्यूशन कैसा होता है, सॉलिड सॉल्यूशन, ठोस विलयन होता है पीतल। पीतल द्रव का द्रव में समांगी मिश्रण होता है, सॉरी ठोस का ठोस में समांगी मिश्रण होता है। नेक्स्ट दसवां जो क्वेश्चन है, एक हजार ग्राम विलायक में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को क्या कहते हैं? अगर हमारे पास सॉल्यूट के number of moles 1000 gram of solvent में डिसॉल्व है तो वो डेफिनेशन किसकी होती है? तो ये डेफिनेशन पक्की बात है कि मोललता की होती है। मोललता क्या होती है? Number of solute, number of moles of solute in 1000 gram of solvent. 1000 gram विलायक में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को मोललता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, गैसों की द्रव में विलेयता का नियम किसने दिया? तो ये तो आप जानते होंगे कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हेनरी का नियम, जो बताता है कि गैस की द्रव में विलेयता गैस के दाब के क्या होती है, समानुपाती होती है। तो ये किसका नियम है, हेनरी का।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। विलेय की मोलल सांद्रता वाले विलयन का क्वथनांक उन्नयन सर्वाधिक होगा यदि विलायक। अब आपसे बात की है कि किस सॉल्यूशन का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो उसका एलिवेशन हाई होगा, और हाई होगा अगर उसमें सॉल्यूट कौन है, तो सॉल्यूट एथाइल एल्कोहल है, एसीटोन है, बेंजीन है, क्लोरोफॉर्म है। अगर हम इनके फार्मूला राइट करें तो वहाँ से हमको मिलेगा कि ये जो है आयनाइज होगा chloroform C H C L three, और इसमें नंबर ऑफ पार्टिकल जो है वो फोर टाइम्स मिलेंगे हमको, इस कारण इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या होगा, हाई होगा। अगर परासरण दाब की बात करें, ऑस्मोटिक प्रेशर की बात करें, हमारे पास टू सॉल्यूशन ऐसे हैं जिनके ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है या उनके कंसंट्रेशन सेम है एट कांस्टेंट टेम्परेचर, तब हम उनको बोलते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशन। उनको हिंदी में कहा जाता है समपरासरी विलयन। तो समपरासरी विलयन वे विलयन होते हैं जिनके परासरण दाब बराबर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राउल्ट के नियम से धनात्मक विचलन नहीं दर्शाता? तो धनात्मक नहीं दर्शाता, इसका मतलब वो क्या दर्शाएगा, ऋणात्मक विचलन दर्शाएगा या फिर आदर्श विलयन होगा। ठीक है, तो कौन पॉजिटिव डेविएशन नहीं दर्शाता? तो बेंजीन क्लोरोफॉर्म पॉजिटिव डेविएशन दर्शाते हैं, शो करते हैं। बेंजीन एसीटोन भी पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं, बेंजीन और एथेनॉल भी पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं, लेकिन बेंजीन और क्लोरोफॉर्म जो है वो क्या शो करता है, नेगेटिव डेविएशन। तो इस टाइप से हमको आंसर मिलेगा benzene and C C L four, ये क्या शो करेंगे, नेगेटिव डेविएशन। नेक्स्ट है H two S O four के घोल में जिसमें 9.8 gram H two S O four two litre जल में घुला है तो मोलरता की गणना कीजिए। तो अगर हमारा H two S O four जो है वो गिवन है, वो दिया हुआ है 9.8 ग्राम, तो ये हम डब्ल्यू बी की वैल्यू मान सकते हैं और हमको मोलरता फाइंड करना है तो एम बी मतलब विलेय का अणुभार जो है वो कितना हो जाएगा बेटा 98, क्योंकि H two S O four जो है उसका अणुभार कितना होता है, अंठानवे होता है। और मोलरता ज्ञात करनी है उसके लिए आयतन दिया है, वास्तव में ये जल की बजाय विलयन का आयतन होना चाहिए और विलयन का आयतन दो लीटर है, तो वी का मान कितना हो गया टू लीटर। अब हम क्या करेंगे, मोलरता का सूत्र लगाएंगे, molarity is equal to W B by M B into one thousand और बाय we या फिर वन बाय वी, क्योंकि वी लीटर में इसलिए वन बाय we use किया। यहाँ से अगर हम इसको देखें तो यहाँ से पॉइंट हटा देते हैं, जीरो आ जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, टेन वन बाय ट्वेंटी और one by twenty is equal to zero point zero five molar. तो यहाँ पर हमको इस क्वेश्चन का आंसर मिलेगा zero point zero five molar.
तो इस टाइप से आपको ऑब्जेक्टिव में कभी-कभी न्यूमेरिकल भी पूछ लेंगे। वन मोलर NaOH के टेन एम एल को उदासीन करने के लिए one molar H two S O four के कितने एम एल आवश्यक होंगे। तो ये जो क्वेश्चन है ये बेस्ड है हमारा न्यूट्रलाइजेशन जो एसिड और बेस की रिएक्शन होती है उस पर है, और इसमें हम यूज़ करेंगे N one V one is equal to N two V two. Neutralization पर बेस्ड है N one V one is equal to N two V two. अब यहाँ पर बेस और एसिड दोनों के लिए एन वन we one की वैल्यू फाइंड करना पड़ेगा। एन ए ओ एच की मोलरिटी गिवन है वन एम और उसकी मोलरिटी और नॉर्मलिटी इक्वल होती है। एन ए ओ एच के टेन एम एल है, यहाँ पर टेन यूज़ किया। H two S O four का भी वन मोलर है, लेकिन one molar is equal to क्या होगा, टू नॉर्मल, और we to की वैल्यू फाइंड करना है। तो इस टाइप से ये टेन बाई टू आ जाएगा और टेन बाई टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव एम एल, और we to का मान हमारा कितना हो जाएगा, पाँच एम एल। तो हमको कितने H two S O four के पाँच एम एल की आवश्यकता होगी। ठीक है बेटा, ये एक अनुमापन का क्वेश्चन है जिसमें अम्ल और क्षार एक दूसरे को उदासीन करते हैं। तो अम्ल की सांद्रता और क्षार की सांद्रता को हम इक्वल कर देते हैं, एन वन we one बराबर एन टू we to. साधारण नमक को जल में घोलें, अगर हम सिंपल सॉल्ट को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो क्या होगा, जल का क्वथनांक जो भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है वो इंक्रीज हो जाएगी। अब इंक्रीज तो होगी तो जल का क्वथनांक बढ़ेगा, जल का क्वथनांक घटेगा, मतलब बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा या बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होगा। तो बॉइलिंग पॉइंट के रिस्पेक्ट में कहा जाता है, क्वथनांक के रिस्पेक्ट में ये बात बोली जाती है कि क्वथनांक में उन्नयन होता है, मतलब एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट होता है, तो जल का क्वथनांक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। रक्त कोशिकाएँ, ब्लड सेल्स की बात कर रहे हैं, कोशिका एक से अधिक परासरण वाले विलयन में रखी गई तो क्या होगा। अगर अधिक परासरण वाले विलयन में रखी गई है तो परासरण में क्या होता है भैया, ऑस्मोसिस में क्या होता है, यहाँ पर सी वन कंसंट्रेशन या C two concentration semi permeable membrane से उनको हमने अलग-अलग सेपरेट कर दिया। तो जो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल है लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन में ट्रेवल करते हैं और इसी को हम ऑस्मोसिस बोलते हैं। लो से कहाँ, हाई में क्या करेंगे, ट्रेवल करेंगे सॉल्वेंट पार्टिकल। अब यहाँ आए कि जो ब्लड सेल्स है उनको क्या किया, अधिक ऑस्मोसिस, ऑस्मोटिक प्रेशर वाले सॉल्यूशन में रखा है, तो ऑस्मोटिक प्रेशर वाले सॉल्यूशन में रखा है तो क्या होगा, ये ब्लड सेल्स हो गई और ब्लड सेल से वाटर मॉलिक्यूल कहाँ जाएँगे, हाई ऑस्मोटिक प्रेशर वाले सॉल्यूशन में, और ऐसा होने से वो क्या हो जाएगी, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी, सिकुड़ जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। सभी आदर्श विलयन बनाते हैं केवल एक नहीं, तो इनमें से ऑल आइडियल सॉल्यूशन है, केवल एक सॉल्यूशन आइडियल नहीं है, तो वो आपको सिलेक्ट करना है। अगर आपको याद हो ethyl bromide and ethyl chloride, ये जो है ये तो क्या है, आइडियल सॉल्यूशन है। Benzene and toluene, benzene toluene भी सॉल्यूशन क्या होता है, आइडियल होता है। ये जो लास्ट में लिखा है, सॉरी, ब्रोमोबेंजीन एंड क्लोरोबेंजीन का सॉल्यूशन भी क्या होता है, आइडियल सॉल्यूशन, आदर्श विलयन होता है। ए बी सी तीनों आइडियल सॉल्यूशन होते हैं, बस ये जो डी है ये आइडियल सॉल्यूशन नहीं होता, ये नॉन आइडियल होता है, क्या होता है, अनादर्श होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राउल्ट के नियम अनुसार एक वाष्पशील विलेय के विलयन के लिए सापेक्ष वाष्पदाब अवनमन किसके बराबर होता है? तो ये राउल्ट का नियम है और राउल्ट लॉ जब उसको हम पूरा डिराइव करते हैं तो हमको मिलता है P naught A minus P A divide by P naught A is equal to X B. वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है, मतलब relative lowering of vapour pressure is equal to mole fraction of pure solvent, mole fraction of solvent, sorry. तो यहाँ से हमारा आंसर हो जाएगा विलेय के मोल प्रभाज के बराबर। किसका क्वथनांक वन एटीएम दाब पर अधिकतम होगा? तो इसमें आपको क्या देखना है, इसमें आपको नंबर नॉर्मलिटी देखना है कि नॉर्मलिटी किसकी ज़्यादा होगी। और नॉर्मलिटी देखने के लिए हम क्या करेंगे, सबकी मोलरिटी पॉइंट वन है, हमको कुछ नहीं करना है। इसमें जितने भी पार्टिकल्स है या फिर हम कंस <coughs> बात करें वैलेंसी की तो उस वैलेंसी से मल्टीप्लाई करना है। ग्लूकोज का आयनाइजेशन नहीं होता, B A C L two का होता है, B A C L two से बी ए वन और two C L total thrice multiply. अगर हम यहाँ देखें तो हमको पॉजिटिव आयन पर टू पॉजिटिव चार्ज मिलेगा तो इसकी वैलेंसी टू होगी, टू से पॉइंट वन में मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको आ जाएगा जीरो पॉइंट टू नॉर्मल। ये जीरो पॉइंट वन नॉर्मल है, ये जीरो पॉइंट वन नॉर्मल होगा और ये जीरो पॉइंट वन नॉर्मल होगा। तो अगर हम यहाँ बात करें कि किसका सॉल्यूशन जो है उसका बॉइलिंग पॉइंट हाई होगा, तो जिसमें नंबर ऑफ पार्टिकल्स हाई होते हैं उसका बॉइलिंग पॉइंट भी हाई होगा, उसका क्वथनांक उन्नयन अधिकतम होगा, तो वो होगा B A C L two. Next लेते हैं ट्वेंटी फोर नंबर का। अभी आ गया ये क्वेश्चन, अर्धपारगम्य झिल्ली के रूप में मैंने बताया था कॉपर फेरोसाइनाइड का यूज किया जाता है, तो रिपीट हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अणुसंख्यक गुणधर्म है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कौन है? आपको इसमें से सिलेक्ट करना है कौन कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। पृष्ठ तनाव सरफेस टेंशन नहीं होता, विस्कोसिटी नहीं होती, और ये लाइट में घूर्णन की बात कर रहा है, मतलब रोटेशन, ये भी नहीं होता। तो हमारा ऑस्मोटिक प्रेशर जो होता है वो होता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, एक विद्युत अपघट्य, विद्युत अपघट्य समझते हैं, एक इलेक्ट्रोलाइट है जिसका जो आयनाइज हो जाता है, जैसे NaCl है, इस टाइप का कोई पदार्थ विद्युत अपघट्य कहलाता है। इनके सॉल्यूशन में अगर हम धारा प्रवाहित करते हैं तो ये आयनों में विभक्त हो जाते हैं, ये आयनाइज हो जाते हैं, तो इलेक्ट्रोलाइट है। अब आपको बोला है कि इनके लिए वांट हॉफ फैक्टर आई का मान क्या होगा, what is the value of van't Hoff factor, van't Hoff factor I का क्या मान होगा। तो विद्युत अपघट्य के लिए नंबर ऑफ पार्टिकल्स इंक्रीज होते हैं, आयनाइजेशन से नंबर ऑफ पार्टिकल्स इंक्रीज होते हैं, कणों की संख्या बढ़ती है, और जब जब कणों की संख्या बढ़ती है तो वांट हॉफ गुणांक आई का मान एक से अधिक होता है। अगर यहीं पर संगुणन होता, कोलिजन होता या फिर एसोसिएशन होता तो नंबर ऑफ पार्टिकल जो हो जाते वो डिक्रीज हो जाते, कम हो जाते, और ऐसा होने से क्या होता, जो आई है वांट हॉफ फैक्टर है उसकी वैल्यू एक से कम होती, लेस देन एक होती, अभी आएगा greater than one. Next question है, मोलल विलयन में विलेय पदार्थ का मोल घुला रहता है। तो मोलल विलयन मोलल सॉल्यूशन है, वन मोलल सॉल्यूशन में वन मोल घुला रहता है, वन मोल डिसॉल्व रहता है, one thousand gram of solvent, one thousand gram of solvent में one mole of solute dissolve होता है। एक हजार ग्राम या एक किलोग्राम विलायक में एक मोल डिसॉल्व होता है, इसी को क्या कहा जाता है, मोललता, एक मोलल विलयन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक विलयन का क्वथनांक टी वन है, ठीक है, विलयन का क्वथनांक है टी वन और विलायक का क्वथनांक टी टू है, विलायक का टी टू है, तो क्वथनांक में उन्नयन क्या होगा? पहले विलायक आता है, विलायक का क्वथनांक टी टू है, उसमें हमने क्या किया, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट अवाष्पशील विलेय को मिक्स कर दिया, और ऐसा करने से उसके क्वथनांक में उन्नयन होता है, उसका क्वथनांक, उसका बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाता है। जब बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो गया तो हम ये बोल सकते हैं कि टी वन जो है वो ग्रेटर होगा टी टू से, क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो गया। तो जो डेल्टा टी बी की बात कर रहे हैं तो डेल्टा टी बी जो है वो होगा T one minus T two, that is B. तो हमारा boiling point, elevation in boiling point क्या होगा, T one minus T two. Next question लेते हैं हम, किसी घोल के अणुसंख्यक गुण आधारित होते हैं, तो ये हम एक बार रिपीट कर चुके हैं, ये डिपेंड करते हैं विलेय के मोलों की संख्या पर, है ना, नंबर ऑफ पार्टिकल्स ऑफ, ये नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल पर डिपेंड करते हैं आ, किसी भी सॉल्यूशन के कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी।
ये भी रिपीट है। शुद्ध जल की मोललता हमने पढ़ी है 55.56, पचपन दशमलव पाँच छः बोल सकते हैं। ये भी क्वेश्चन एक रिपीट है। निम्न में से कौन सा अणुसंख्यक गुणधर्म नहीं है? तो हमारा ऑस्मोटिक प्रेशर होता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, अणुसंख्यक गुणधर्म होता है। हिमांक में अवनमन भी होता है, क्वथनांक में उन्नयन भी होता है, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन होता है। हम इसको यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन के रूप में वाष्प दाब अवनमन को सिलेक्ट कर सक-, कर, कर सकते हैं, करेंगे कि अणुसंख्यक गुणधर्म नहीं है। अणुसंख्यक गुणधर्म के प्रेक्षित मान और अणुसंख्यक गुणधर्म के सैद्धांतिक मान के अनुपात को क्या कहा जाता है? तो ये जो है ये आई की परिभाषा है कि अणुसंख्यक गुणधर्म के प्रेक्षित मान, practical value of, uh, colligative property divide by theoretical value of colligative property is called van't Hoff factor, और वांट हॉफ फैक्टर को हम डिनोट करते हैं आई से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राउल्ट के नियम से धनात्मक विचलन नहीं दर्शाता। तो राउल्ट के नियम से धनात्मक विचलन नहीं दर्शाता मतलब कौन सा ऐसा सॉल्यूशन है जो क्या शो करेगा? नेगेटिव डेविएशन। तो नेगेटिव डेविएशन के लिए हम किसको यूज़ करते हैं? बेंजीन और सी सी एल फोर। तो एक एग्जांपल है benzene C C L four negative deviation, benzene chloroform, benzene acetone, benzene ethanol, ये तीनों क्या शो करते हैं? Positive deviation. अकेला लास्ट वाला क्या शो करेगा? Negative deviation. एक न्यूमेरिकल है, six gram of urea is dissolve in one eighty gram of water, what is the mole fraction of urea? छः ग्राम यूरिया को 180 ग्राम जल में उपस्थित है, घोला गया, तो यूरिया का मोल प्रभाग आसानी से निकल जाएगा। बेटा यूरिया, यूरिया क्या है? विलय है, तो यूरिया का सिक्स बाई सिक्सटी आ जाएगा। Six by sixty is equal to क्या हो जाएगा? पॉइंट वन ग्राम में द्रव्यमान दिया है और यूरिया का अणुभार कितना होता है, मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है? Sixty. Six by sixty, one by ten, one by ten को हम पॉइंट वन राइट कर सकते हैं। एन ए, एन ए क्या है? Number of moles of water, water के वेट वन एटी और मॉलिक्यूलर वेट एटीन, तो ये कितना हो जाएगा? टेन। तो number of moles of urea find किया, divide by number of moles of water find किया। अब अगर मोल फ्रैक्शन चाहिए तो मोल फ्रैक्शन का फार्मूला है, मोल फ्रैक्शन किसका चाहिए? यूरिया का, तो mole fraction of urea N B divide by N A plus N B. चलिए एन बी की value point one divide by ten plus zero point one, तो एक्स बी की वैल्यू कितनी होगी? Zero point one divide by ten point one, point से पॉइंट कैंसिल हो जाएगा, one by one zero one.
अब इसमें जो ऑप्शन है वो कौन सा है हमको सिलेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये होगा ऑप्शन हमारा zero point one by ten point one. ठीक है, उसी को हम इस टाइप से भी लिख सकते हैं, we can write one by one zero one. Okay, चलिए ये हमारा दूसरा टाइप का एक क्वेश्चन है, ट्रू एंड फॉल्स, कौन सा सत्य है कौन सा असत्य है। तो हमने यहाँ पर एक पेज में तीन क्वेश्चन लिए हैं, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है। हालाँकि केमिस्ट्री में बहुत कम चांस है कि सत्य असत्य आते हैं, फिर भी हम प्रैक्टिस के लिए कर रहे हैं। अणुसंख्यक गुणधर्म जी <clears throat> जिले की प्रकृति पर निर्भर करता है, जिला नहीं है ये, कणों की संख्या या विलेय आएगा, विलेय की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो विलेय की प्रकृति आएगा यहाँ, विलेय की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो हमने पढ़ा है कि अणुसंख्यक गुणधर्म विलेय की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता, ये किस पर निर्भर करता है, विलेय के कणों की संख्या पर। तो ये हमारा क्या है, फॉल्स है। जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है वो सॉल्यूट के नेचर पर डिपेंड नहीं करती, number of number of particles of number of solute particles पर डिपेंड करती। सेकंड है, क्वथनांक में उन्नयन अणुसंख्यक गुण नहीं है। Elevation in boiling point is not a colligative property. तो ये भी क्या है, ये तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है, तो ये भी क्या है, असत्य है, फॉल्स है। नेक्स्ट जो है, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के तुल्य होता है। वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, ये राउल्ट लॉ है, P naught A minus P A divide by P naught A is equal to X B. यही है वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, मतलब relative lowering of vapour pressure is equal to mole fraction of solute. तो ये हमारा क्या है, ट्रू है, नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव के क्वथनांक पर द्रव का वाष्पदाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। देखिए क्वथनांक किसको बोलते हैं, बॉइलिंग पॉइंट किसको बोलते हैं, वह ताप, वह टेम्परेचर जब क्या होता है, वो जो हमारा सॉल्यूशन होता है उसका जो वेपर प्रेशर होता है सॉल्यूशन का, वो किसके इक्वल हो जाता है, वो वन एटीएम के इक्वल हो जाता है। द्रव के क्वथनांक पर द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, अधिक नहीं होता, इक्वल टू वायुमंडलीय दाब होता है। मतलब हमारा ये जो वाष्प दाब की बात कर रहे हैं, जो वेपर प्रेशर की बात कर रहे हैं, वो वायुमंडलीय दाब वन एटीएम के क्या होता है, इक्वल होता है। तो ये भी हमारा क्या है, फॉल्स है, गलत है। मोलल क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक का मात्रक, हाँ तो मोलल क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक अगर आपको याद हो तो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट में आपने पढ़ा है, delta T B is equal to K B into M.
और ये जो के बी है ये एक कांस्टेंट है, ठीक है, और ये कौन सा कांस्टेंट है, molal <coughs> boiling point elevation constant. और इसकी जो यूनिट होती है वो यही होती है, यहाँ से हम राइट कर सकते हैं। टेम्परेचर की यूनिट केल्विन होती है, केबी की यूनिट फाइंड करना है, और ये होता है मोल पर केजी। केजी इधर आ जाएगा क्रॉस होके, मोल अपॉन में चले जाएगा, तो यूनिट ऑफ केबी क्या होगी बेटा, तो यूनिट ऑफ केबी हो जाएगी केल्विन इनटू किलोग्राम और डिवाइड बाय मोल। तो यही बोल रहा है वो कि इसकी unit kelvin kilogram mole inverse होती है, तो ये हमारा क्या है, ट्रू है, सही है। नेक्स्ट जो है, जो हमारे एग्जाम में एक क्वेश्चन थर्ड टाइप का आता है वो आता है रिक्त स्थान भरिए, फिल इन द ब्लैंक्स। अब ये जो क्वेश्चन है इसमें क्या बोला गया है, एक हज़ार ग्राम विलायक में विलेय के मोलों की संख्या क्या कहलाती है। वन थाउजेंड ग्राम सॉल्वेंट है, उसमें number of moles of solute dissolve है, then what is the quantity या what is the definition of this. One thousand gram विलायक में, मतलब एक हज़ार ग्राम विलायक में विलेय के मोलों की संख्या क्या कहलाती है, तो आपको ये बताना है ये क्या कहलाता है, मोललता। इट इज मोललता। Number of, number of moles of solute dissolve in one thousand gram of solvent is called what, molality. Small M से हम डिनोट करते हैं मोललिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या। Number of moles of solute in one litre solution is called molarity. ये किसकी डेफिनेशन है, मोलरता की। ये दोनों डेफिनेशन आपको याद भी होना चाहिए, इसे हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, मोललिटी का यूनिट क्या होता है, तो मोललिटी का यूनिट क्या होता है, molality is equal to N B by W A, और इसका यूनिट होगा मोल, और इधर आ जाएगा के जी, तो क्या हो जाएगा यूनिट, मोल पर के जी। नेक्स्ट है, शुद्ध जल की मोलरिटी कितनी होती है, मोलरता कितनी होती है, मात्रक मतलब बेटा यूनिट पूछा है ना, तो यूनिट क्या होगा, मोल पर किलोग्राम। फिफ्थ की बात करते हैं, जल की मोलरता, चाहे मोलरता पूछे चाहे मोललता पूछे, इसकी वैल्यू याद रखेंगे फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव सिक्स होती है। नेक्स्ट है, ताप में वृद्धि करने से गैसों की द्रव में विलेयता क्या होती है। अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो solubility of a gas in a liquid पर क्या इफेक्ट होता है, तो टेम्परेचर इंक्रीज करने से सॉल्युबिलिटी क्या होती है, डिक्रीज होती है। तो याद रखेंगे सॉल्युबिलिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी।
इसका एक एग्जाम्पल है, जैसे ही हम पानी को, वाटर को गर्म करते हैं तो उसमें से ऑक्सीजन बुलबुलों के रूप में, बबल्स के रूप में बाहर निकलती, तो टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो वो जो सॉल्यूबल ऑक्सीजन है वो क्या हो जाती है, इनसॉल्यूबल हो जाती है और बाहर आ जाती है। नेक्स्ट है, अवाष्पशील विलेय को विलायक में मिलाने से विलयन का वाष्पदाब क्या हो जाता है। अगर हम क्या करते हैं, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को किसी सॉल्वेंट में मिक्स करते हैं तो जो वेपर प्रेशर है उस पर क्या इफेक्ट होता है, तो ये राउल्ट्स लॉ है, वेपर प्रेशर क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, तो वाष्प दाब क्या हो जाएगा, कम हो जाता है। अब इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो आता है मैच द कॉलम, सही जोड़ी बनाइए। तो मैच द कॉलम के हमारे पास दो क्वेश्चन है। पहला है इसमें ए और बी को आपको मैच करना है। पहला है परासरण दाब। तो परासरण दाब अगर हम देखें तो परासरण दाब के लिए कौन सा सही है, delta T B is equal to K B into M, मोलों की संख्या, वानटाप का नियम। तो परासरण दाब को ज्ञात करने के लिए कौन सा वानटाप का नियम यूज किया जाता है, तो परासरण दाब का क्या होगा, वानटाप का नियम। हिमांक में अवनमन, परासरण दाब बेटा मतलब ऑस्मोटिक प्रेशर, और उसको लिए हम वानटाप लॉ का यूज करेंगे फाइंड करने के लिए। ये जो फार्मूला पड़ा है pi is equal to C R T, ये यहीं से आता है। चलिए सेकंड है हिमांक में अवनमन, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। तो depression in freezing point, freezing point ये नीचे हमको फ्रीज दिख रहा है, delta T F is equal to K F into M, तो ये हो जाएगा सेकंड इसका। थर्ड है क्वथनांक में उन्नयन, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। तो बॉइलिंग पॉइंट के लिए ये यूज होगा, delta T F is equal to K F into, sorry delta T B is equal to K B into M. Next है मोलरिटी, मोलरता वो किस पर डिपेंड करती है, number of moles of solute, तो ये मोलरता के लिए यूज होगा, मोलों की संख्या। और लास्ट है ठोस विलयन, ठोस विलयन मतलब सॉलिड सॉल्यूशन, ठोस प्रावस्था में विलयन, अगर हमारा कोई सॉल्यूशन है उसकी फिजिकल स्टेट सॉलिड है तो वो हो जाएगा फिफ्थ नंबर। एक और लास्ट हमारा जो मैच द कॉलम है काफ़ी बड़ा है, उसमें एट ऑप्शन है हमारे पास। मोलरिटी, मोलरिटी क्या होती है, तो मोलरिटी है फर्स्ट विलय के मोलों की संख्या किलोग्राम, एक किलोग्राम आएगा यहाँ, एक किलोग्राम विलायक में, विलय के ग्राम तुल्यांकों की संख्या विलयन का आयतन लीटर में, विलय के मोलों की संख्या विलयन का आयतन लीटर में। तो मोलरिटी जो है वो क्या होगी, <clears throat> मोलरिटी क्या होती है, number of moles of solute divide by volume of solution. तो ये आ जाएगा बेटा विलय के मोलों की संख्या number of moles of solute divide by volume of solution in litre. तो ये आ जाएगा फर्स्ट मोलरिटी का। सेकंड है मोललिटी। तो मोललिटी क्या होती है, ऊपर अगर हम देखें तो मोललिटी का फार्मूला होता है number of moles of solute divide by, divide by क्या आएगा, तो <clears throat> वॉल्यूम ये weight of solute, weight of solvent, weight of solvent के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, विलेय के मोलों की संख्या बटे किलोग्राम में विलायक का द्रव्यमान। तो वेट होना चाहिए, मास होना चाहिए किसका, सॉल्वेंट का, इन केजी। ये हो जाएगी मोलैलिटी, ठीक है। थर्ड है नॉर्मलिटी। नॉर्मलिटी क्या होती है, तो number of gram equivalent of solute in one litre of solution. तो ये वही है, विलेय के ग्राम तुल्यांकों की संख्या, number of gram equivalent of solute divide by विलयन का आयतन लीटर में, तो volume of solution at litre, तो ये हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट है गैस का द्रव में विलयन। गैस का द्रव में विलयन, अब इसमें से हमको सिलेक्ट करना है गैस का द्रव में विलयन, गैस द्रव, तो सोडा वाटर जो होता है वो होगा इसका बेस्ट ऑप्शन। सोडा वाटर में क्या होता है, गैस डिजॉल्व होती है, सी ओ टू नॉर्मल वाटर में डिजॉल्व होती है, तो वो होता है सोडा वाटर, तो गैस का द्रव में विलयन। नेक्स्ट है ठोस का गैस में विलयन। ठोस का गैस में विलयन मतलब बेटा इसका गैस का द्रव में विलयन में एक बार इंग्लिश में बोल दूँ क्या है, आ, इसका होगा <clears throat> गैस इन लिक्विड, और ये है सॉलिड इन गैस। तो सॉलिड इन गैस का क्या होगा, हमारे पास ये धुआँ है, स्मोक जो बोलते हैं, तो ये फिफ्थ नंबर पर हो जाएगा स्मोक। धुआँ जो है उसमें क्या होता है, जो सॉलिड पार्टिकल होते हैं वो गैस में डिजॉल्व होते हैं, तो ये इसका एग्जाम्पल है ठोस का गैस में विलयन। नेक्स्ट है समपरासरी विलयन, आइसोटोनिक सॉल्यूशन। तो आइसोटोनिक सॉल्यूशन जो होते हैं उनके लिए हम यूज़ करते हैं कि उनके ऑस्मोटिक प्रेशर सेम होते हैं, या फिर उन्हीं के लिए हम बोल सकते हैं कि उनके कंसंट्रेशन भी सेम होते हैं। तो यहाँ लिखा है समान मोलर सांद्रण। समान मोलर सांद्रण का मतलब मीनिंग ही यही है कि उनका कंसंट्रेशन क्या होगा, सेम होगा। नेक्स्ट है मोलेलिटी और मोलरिटी दोनों की यूनिट दी है। तो मोलेलिटी की यूनिट क्या होती है, अभी बताया था मैंने, मोल पर किलोग्राम, ये मोलेलिटी होता है। और मोलरिटी की यूनिट क्या होगी, मोल पर लीटर। वो लीटर को लिख रहा है मोल, और यह लिखा है <clears throat> डी एम की पावर थ्री, और यहाँ लिखा है मोल और केजी की पावर माइनस वन। तो ये तो सही है, मोल पर केजी की पावर माइनस वन, और यहाँ पर लिखा है मोल और अपॉन में लिखा है D M to the power three, ठीक है। तो थैंक यू। ये हमारा आपको लेक्चर कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएँ, और इसी टाइप से रोज़ आपको एक-एक चैप्टर के एक-एक वीडियो मिलते रहेंगे।